हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ पांचवा, Pahachan Hamari, भाग एक। इस पाठ में हम मात्राओं को पहचानेंगे। अ, आ। अ की कोई मात्रा नहीं होती है, लेकिन आ की मात्रा एक स्टैंडिंग लाइन होती है, ठीक है? बच्चों, आज हम अ और आ स्वर वाले शब्द पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वन, छह। छह एक अंक होता है। Hindi में हम छह इस तरह से लिखते हैं। नेक्स्ट है डफ। कौन सा वर्ड है? डफ। डफली बजाते हैं ना, तो ये डफली बजाने वाली डफली है। ओके, नेक्स्ट है बछड़ा। गाय के बच्चों को बछड़ा कहते हैं। नेक्स्ट है हथेली। उसके बाद है डमरू। शिव जी के हाथ में हमेशा डमरू रहता है ना, वो डमरू। उसके बाद है फल। अंगूर, सेब, अनार, आम, केला, ये फल दिखाई दे रहे हैं ना फ्रूट्स में। नेक्स्ट है अदरक। अदरक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जिंजर। ओके, उसके बाद है अनार। अनार को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पोमेग्रेनेट। उसके बाद है दमकल। दमकल का चित्र है ना, दमकल का मतलब क्या होता है? Fire brigade. जहाँ आग लग जाती है ना, वहाँ पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी जाती है और आग बुझाने का काम करती है। उसके बाद है जलचर।
जलचर। पानी में रहने वाले जीवों को हम क्या कहते हैं? जलचर। उसके बाद है कटहल, कटहल। कटहल का मतलब जैकफ्रूट। नेक्स्ट है आकाश। आकाश का चित्र है ना? आकाश मतलब स्काई। नेक्स्ट पिक्चर है घट। घट का मतलब घड़ा, मटका। उसके बाद है हाथ। हाथ का चित्र है ना? उसके बाद है कछुआ। कछुआ मतलब टॉर्टोइस। उसके बाद है शलगम। शलगम मतलब टर्निप। अपने हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए शलगम बहुत अच्छा होता है। उसके बाद है घड़ी। घड़ी तो सबके घरों में रहती है ना, टाइम देखने के लिए घड़ी। उसके बाद है टमाटर। टमाटर। टमाटर को हम कच्चा भी खा सकते हैं और पका कर भी खा सकते हैं। और लास्ट चित्र कौन सा है? थपकी का चित्र। थपकी किसे कहते हैं? माँ अपनी बेटी को सुलाने के लिए हाथ को ऊपर नीचे करती है ना, उसे हम कहते हैं थपकी। अभी इधर कुछ शब्द दिए हुए हैं, वो शब्द हम लोग अभी रीड करेंगे। डर, फर, घर, रथ, शक, शरद, शहद, दशक, आदर, कह कर, कहकर, अरब, शहर, अशरफ, अटक्कर, आह, डाक, छाछ, थका, कथा, हरा, आशा, आका, काका, दादा, आहार, शारदा, शाकाहार और लास्ट है फटकार। तो इस प्रकार बच्चों, आज हम लोगों ने अ और आ स्वर वाले शब्द का अध्ययन किया। Thank you.